जो भी लोग दुसरों की आखों को आशू देते हैं ना यानि किसी को भी अगर दुख पहुचाते हैं तो उन्हें ये बात बिलकुल नहीं भूलना चाहिए कि उनके पास भी दो आख है और उनसे भी ज्यादा काबिल इस लोग इस दुनिया इस धर्ती पर है तो कुछ भी करने से पहले एक बार अपने उपर भी सोचिएगा अगर हम आज किसी कसी कोछ कर रहें तो कल क्या मेरे साथ भी वो हो सकता है क्या ठीक है क्लास को स्टार्ट करूँगा और बोलूँगा चैनल के उपर जो भी नए है चैनल को सस्क्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजेगा ताकि हर एक क्लास का अबट आप सभी को मिलता रहे और इसका पूरा PDF आपको टेलीग्राम के उपर मिल जाएगा जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्किप्शन बॉक्स में दिया गया है और किसी भी एक्जाम का ओनलाइन मोग टेस्ट जो है आप हिंदी और इंगलिस दोनों ही लेंग्वेज में देश सकते हैं हमारे एप्लिकेशन को डाउनलोड करने के बाद गूगल के प्लेइ स्टोर पर ठीक है और रेल्वे एक्जाम हो एससी का कोई भी एक्जाम हो या बैंक के कोई भी एक्जाम हो हर एक एक्जाम का मोग टेस्ट और वहाँ से अगर 349 वाला पैकेज बाई करते हैं सलाना तो एक साल तक आपको आने वाले हर एक एक्जाम के लिए मोग टेस्ट दिया जाएगा तागी आप लोग जज कर पाओ कि आप एक्जाम से पहले कितना स्कोर कर पा रहें कम से कम 20 से 25 हर एक्जाम का आपको दिया जाएगा और आज कवर करेंगे हम सभी 15 एप्रेल के इपोर्टेंट कर इंटरफेर कुछ इपोर्टेंट पॉइंट के साथ तो देखते हैं पहला प्रस्थ हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है पहला प्रस्थ है हजारी लाल रगुवंसी जिनका 93 वर्ष की आयू में निधन हो गया है वह किस राजनितिक दल से संबंदित थे ये आपको बताना है और हजारी लाल अगुवंसी जो है यह प्रालियामेंट के स्पीकर भी रह चुके हैं मध्य पर्देश में ठीक है और ये कॉंग्रेस पार्टी से जुड़े हुए थे और ये मध्य पर्देश से जुड़े हुए थे कॉंग्रेस पार्टी से तो मध्य परदेश के कमल लात जी के हटने के बाद अभी बर्तमान में मुखे मंत्री कौन है सिवराज सिंग चोहान वहां का राजपाल कौन है लाज जी टंडन और कैपिटल तो वो है आपका भोपाल अगला प्रस हमारे सामने हैं हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर मंत्राले अच्छा ये मंत्राले किसके पास है पहले तो क्वेस्टन आपका ये बनता है तो आप बोलेंगे ये मंत्राले है भया हरदीप सिंग पूरी के पास ठीक है ने कोविड नाइंटीन के लिए विसेंस प्रसनों को संभालने के उदेश्य से एक एप का संसोधित सत्करन जो है वो लॉंच गया है उसका नाम क्या है तो उसका option है आपका option number आपका B ठीक है अगला प्रस्त हमारे सामने है निमलिकित में से किसने मैलीना ट्रम्प की अंधिकरित जीवनी लिखी है ठीक है ये बताना है और उसका सिर्षक नाम क्या दिया गया है उनकी जीवनी का तो वो दिय घवी लेखा घएगा की लिखा ते लिखे चाना में दिखा लूखेगे कि मैलीना ट्रम्प का अभी लांच किया गया है उसका नाम क्या था तो आप सभी क्या भोलेंगे फात और ये किसके द्वारा लिखा गया है तो यह लिखा गया है आपका Mary Jordan के द्वारा option number आपका D अगला प्रस हमारे सामने है भारतिया रेल्वे कोच प्रणवास कारेसाला ने चिकिसा पेस्वरों और डॉक्टर की सुरक्षा सुनक्षित करने के लिए सुनने संपर्क जास्विदा के लिए क्या नामक एक मोबाइल डॉक्टर बूथ विक्सित किया है अब ये question को थोड़ा मैं समझाओंगा पहले answer देख लो answer क्या है इसका आपका चरक इसके अंडर क्या है देखो जितने भी डॉक्टर है उनका पूरा तो पूरा खयाल आपको रखा ही जाएगा प्लस अगर मालो आप किसी डॉक्टर से नहीं मिल सकते हैं तो इस जो आपका application बनाया गया इसके सहायता से क्या है आप डॉक्टर से संपर कर सकते हैं और बीना डॉक्टर से मिले आपको डॉक्टर हर एक सला दे सकते हैं जो कोवीड-19 से आपको बचा सकते हैं अगला प्रस हमारे सामने हैं इसको टोकियो जर्नल इंसूरेंस के परबन निदेशक यानि मैनेजिंग डिरेक्टर और सीयो के रूप में किसे किया गया है उनका नाम बताना है और उनका नाम है option number D अनामई का रॉय ठीक है अगला प्रस हमारे सामने है केंद्र सरकार आज का सबसे important प्रस खाला कि सारे question बहुत important है मैं जो भी question class करवाता हूँ सुबह में साड़े चार बजे जातर question वो लाता हूँ जो आपके exam में बन सकता है केंद्र सरकार ने COVID-19 अपात कालिन पर्तिकिरिया और राज्यों के लिए स्वास परणाली की तयारी package के लिए कितनी रासी को मंजूरी दीए यानि हर राज्य को कितने करोर रुपए दिये जाएंगे राहत package के मद्दे नजर ताकि हर एक राज COVID-19 से जो है वो उभर सके सरकार में नहीं दिया जाएगा सरकार का कहना है केंद्र सरकार का कि 2020 से 2024 तक यानि चार साल में ये package पूरा जो है वो दिया जाएगा हर एक राज्य को लेकिन याद रखिया कितने का package बनाया गया है तो वो package है आपका 15,000 करोड का ठीक है बहुत important question है आप data याद रखना कितने रुपए का package जो है वो तयार किया गया है केंद्र सरकार सेंटरल गवर्रमेंट के दुआरा अगला प्रस हमारे सामने ACI विकास बैंक ने भारत को समर्थन package में कितने billion होगा यहाँ पर billion की रासी का अस्वासन दिया है तो 2.2.2 billion का यानि 2.2 billion dollar का क्या लिखेंगे यहाँ पर बगल में dollar ठीक है तो ACI विकास बैंक ACI Development Bank जो है वो भारत को कितने रुपए का support package देगा तो 2.2 billion dollar का अब आज का आपका पहला प्रस यहीं से निकल कर आ रहा है आप सभी को comment करकर यह बताना है ACI विकास बैंक के अध्यक्च है कौन? ACI विकास बैंक का मुख्याले कहां पर है? और ACI विकास बैंक का इस्थापना यानि गठन कब हुआ ता वो साल बताना है यह तीन चीज आपको ACI विकास बैंक के बारे में बताना है यह आपका आज का पहला प्रस नहीं अगला प्रस नमारे सामने किस राज की सरकार ने COVID-19 होट इस्पोर्ट की पहचान करने के लिए एक ओपरेशन सिल्ड सुरू किया है अब होट इस्पोर्ट क्या है देखो जहां पर सबसे ज़्यादा मामले आ रहे है अब यह ओपरेशन सिल्ड क्या है आप एक तरह से बोल सकते हो आज के डेट में कि पूरी तरह से सिल्ड करना यानि लॉकडाउन से भी एक स्टेप आगे हर एक चीज का पूरे निग्रामी रखना quarantine मान लो, isolation मान लो या फिर पूरे अच्छी तरह से lockdown से भी एक step आगे उसी इस operation को नाम दिया गया है और ये operation कौन सुरू करने जा रहा है तो दिल्ली option number आपका D, दिल्ली के CM कौन है अर्वीन केजरिवाल वहां के उपर राध जुपाल कौन है तो आप क्या बोलेंगे अनील बैजाल ठीक है, अगला प्रस हमारे सामने है ये question भी काफी important है, कौन सा railway station है COVID-19 के मद्दे नजर करमचारियों और यात्रियों की सुरुच्छा सुरुचित करने के लिए बड़े पैमाने पर हाला कि मैं question आप समझ लो या घुसता है या निकलता है आप देखे होंगे ना, कि station पर entrance होता है, निकलने और बाहर exit, तो आपको पूरे body को जो है, वो scientize किया जाएगा, उपर से जो है, वो scientize आपको किया जाएगा ताकि आप, जो है क्रोना भारस से जो है, वो बस सके अगर अभी आप क्या कर रहे हो, हाथ में आप लगा रहे है ना, साइटाइजर वगरा, ताकि आपका हाथ जो है, वो safe हो पाए लेकिन आपको पूरे आपके उपर जो है, वो छिड़का जाएगा, क्या साइटाइजर टरनल जैसा बनाया गया है यह कहाँ पर बनाया गया है, तो यह बनाया गया है आपका एहमदाबाद railway station पर option number आपका B और एक बात, एहमदाबाद कहाँ पढ़ता है, गुजराप में पढ़ता है तो गुजराप के CM कौन है, विजयरुपानी वहाँ के राध्यपाल कौन है अचारे देब्रद, और क्यापिटल तो वो सभी को पता है, गांधी नगर अगला प्रस्त हमारे सामने है यह question भी काफी important है, निमलिखीत में से कौन सा बैंक है, जो COVID-19 बिमारी से लड़ने के लिए और रोकने के लिए छेत्रे सदस्य देशों की साहता के लिए 10 बिलियन डालर के response facility का खुलासा किया है बहुत बड़ी रकम है ये वाला तो याद रखेगा, इतनी बड़ी रकम का जो घोसना किया गया है वो किया गया है African Development Bank यानि Africa Vicas Bank के द्वारा option number D ये question तो याद रखना आप सभी भूलना मत क्योंकि रकम बहुत बड़ा है अगर मैं ये वही पर बात करूँ विस्व बैंक के द्वारा कितना रकम जारी किया गया है तो पहले 12 million से उन्होंने रकम बढ़ा दिया है 14 billion dollar कर दिया है किसने? एक बार बोलो ठीक है? तो ये 2-3 data जो है आप याद रखिएगा कि 14 billion dollar का सहायता package दिया गया है World Bank के द्वारा, WHO के द्वारा दिया गया है, 675 million dollar का और एक बार Jack Dorsey जो Twitter के CEO है उन्होंने 1 billion दिया है उनका नाम याद रखना वो भी exam में question बन सकता है और 10 billion dollar दिया गया है African Development Bank के द्वारा ये भी आपको याद रखना है ठीक है? यहाँ पर 2-3 चीज़ मैंने आप सभी को clear करवाया है अगला प्रस्स हमारे सामने है वरिष्ट नागरिको यानि senior जितने भी senior citizen person है उनकी निगरानी और COVID-19 रोग की सिग्र पहचान करने में मदद के लिए launch किये गए application का नाम बताना है तो आप सभी को पता है senior citizen जो है उनके उपर सबसे ज़्यादा प्रभाव पढ़ रहा है इस COVID-19 का तो उनके उपर उनके अंदर अगर ये बिमारी है की नहीं है इसके पूरी पहचान करने के लिए तो जल्दी से पहचान हो पाए इसके लिए एक application launch किया गया है उस application का नाम क्या है तो उस app का नाम है आपका safe senior याद रखिएगा अगला प्रस हमारे सामें नहीं तो ये थे हमारे आज के important question 15 April का इसका पूरा PDF आपको इस विडियो के description box मिल जाएगा so मेरी जितने भी भाई वैन है सभी को बहुत बहुत good morning आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही खयाल रखिएगा ठीक है ना चली